पर मानसून की अनियमितता के किस कारण कई राज्यों में किसानों को सूखे की स्थिति का सामना करना पड़ रहा है। ऐसे में कई जगह पर तो किसान इस बार धान की बुआई तक नहीं कर पाए। इससे धान का रकबा पिछली वर्ष की तुलना से कम हो गया है। इससे धान का उत्पादन भी प्रभावित होने का अनुमान है। इन हालातों के बीच सरकार की ओर से इस बार धान की सरकारी खरीद यानी MSP पर अधिक खरीद करने का सरकार ने फैसला किया है। इस बार सरकार किसानों से 518 लाख टन धान की खरीदी करेगी। इसके लिए राज्यवार लक्ष्य भी निर्धारित किया जाएगा। आपको बता दें कि कम बारिश या सूखे की वजह से कई राज्यों में किसान धान की बुआई नहीं कर पाए तो कई जगह पर धान में बौनेपन की बीमारी लग गई। इससे इस बार धान का उत्पादन कम होने की उम्मीद है। वहीं सरकार किसानों से धान की MSP पर अधिक खरीद करके किसानों को लाभ पहुँचाने का प्रयास कर रही है, ताकि किसानों को हानि की भरपाई की जा सके। केंद्र सरकार के खाद्य मंत्रालय ने खरीफ सीजन की फसलों की खरीदारी करने की प्रक्रिया शुरू कर दी है। इसके तहत 518 लाख टन धान की खरीदी का लक्ष्य निर्धारित किया गया है, जो बीते साल की तुलना में एक दशमलव छह फीसदी अधिक है। खाद्य विभाग ने बीते साल खरीफ सीजन में 509 लाख बयासी हजार टन धान की खरीदी की थी। कुल मिलाकर बीते साल की तुलना में इस साल केंद्र सरकार 9 लाख टन अधिक धान की खरीदारी करेगी। आपको बता दें कि पिछले दिनों धान की बुआई और खरीदारी को लेकर केंद्रीय खाद्य सचिव सुधांशु पांडे ने राज्यों के साथ एक बैठक की और इस बैठक में धान खरीदारी का लक्ष्य निर्धारित किया गया। धान के साथ ही केंद्र सरकार ने इस बार मोटे अनाजों की खरीदारी करने का लक्ष्य भी दोगुना कर दिया है। बैठक में जलवायु परिवर्तन के कारण गेहूँ और धान की फसल के उत्पादन पर असर पड़ने की संभावनाओं को देखते हुए खाद्य सचिव ने राज्य सरकारों से मोटे अनाजों की खरीद पर विशेष ध्यान देने को कहा है। इसके तहत राज्यों को खरीफ सीजन में तेरह लाख सत्तर हजार मीट्रिक टन मोटा अनाज खरीदने को कहा गया है और अभी तक राज्यों ने छह लाख तीस हजार मीट्रिक टन मोटा अनाज ही खरीदा है। और इस बार मानसून की बारिश कम होने से धान के रकबे में भी गिरावट दर्ज की गई है। आंकड़ों के अनुसार कम बारिश की वजह से धान के रकबे में छह फीसद की कमी आई है। इस वजह से धान की पैदावार पर असर पड़ सकता है। ताजा आंकड़ों के अनुसार 26 अगस्त तक जिन प्रमुख राज्यों में धान की रोपाई पिछले साल से कम थी, उनमें झारखंड, पश्चिम बंगाल, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश, बिहार और उड़ीसा शामिल हैं। Bureau report, market times TV.